Hi everyone, आप देख रहे हैं IR Concepts and Constrictions, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ 30 by 40 feet में एक apartment type का ये plan है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दू अलग-अलग plans दिख रहे हैं, ये ground floor का plan है और ये typical floor plan है, 1st, 2nd and 3rd, या आप 1st, 2nd भी बना सकते हैं, अगर आपके area में कहीं भी solution है, तो आप 1st, 2nd and 3rd भी बना सकते हैं, अब देख सकते हैं यहाँ पे west facing plot है, तो ground floor के plan से हम पहले start करते हैं, आपको 2 gates मिल जाएंगे, एक separate entry है आपको नीचे के यहाँ पे हम और थोड़ा हम जूम कर लेता है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे main door से आप enter करेंगे, 5 by 6 feet 9 inches का आपको fire मिल जाएगा, तो यहाँ पे आगे आएंगे तो 13 feet 3.5 inches by 10 feet का आपको living area मिल रहा है, यहाँ पे TV unit आपको मिल जाएगा, तो सबसे back side आप देख सकते हैं, 10 by 12 feet 4 inches की आपको bedroom मिल जाएगी, wardrobe or dressing आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस bedroom का window हमने यहाँ पे लगा दि जाएगा, तो यहाँ पे right side में आपको 18 feet 4 inches by 8 feet का kitchen और dining मिल रहा है, तो यहाँ से भी एक door है, यहाँ से भी आपको एक door मिल जाएगा, 3 by 7 का एक door है, 8 by 4 feet का purity मिल रहा है, सिर्फ यहाँ तक यह 8 है, तो यह भी 3 feet आप यहाँ पे यह ऊपर तक open to sky रहेगा, तो ग्राउंड आपको 11 by 10 feet की यहाँ पे एक bedroom मिल जाएगी, अब देख सकते हैं काफी spacious 2 bedroom हो गए, तो सबसे आगे आपको एक और spacious 13 feet 10 inches by 9 feet की bedroom मिल रही है, तो 2.5 का door और यहाँ पे attached bathroom 5 by 9 feet का, 2 feet यहाँ पे setback छोड़ दिया है, और यहाँ भी 2 feet setback छोड़ दिया है, अब देख सकते हैं, spacious living area और फोयर भी आपको मिल रहा है, open kitchen and dining भी आपको मिल रहा है, बहुती spacious 3BH के plan है, वो भी सिर्फ 30 by 40 feet के plot में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं और अभी आप राइट साइड जूम कर लेता हूं, तो जैसे आप यहाँ पे ऊपर चड़ के यहाँ बालकनी के पास आजाएंगे 17 feet 4 inches by 6 feet के आपको balcony मिल रही है, यहाँ पे इसका main door आजाएगा 4 by 7 का, आपको फोयर यहाँ पे बड़ा मिल रहा है 10 by 9 feet का, living area आप देख सकते हैं 12 feet 4 inches by 10 feet, और यहाँ पे आप यह kitchen, dining, यह bedroom, यह bathroom, और यह bedroom, और यह bedroom, आप यहाँ पे देख सकते हैं, almost सारे same र आप देख सकते हैं, यहाँ पे 11 feet था, यहाँ पे 12 feet हो गया है, तो चाहे तो आप 11 feet ही रख सकते हैं, और hall और थोड़ा बड़ा चाहिए, तो hall बड़ा साइज में कर सकते हैं, यहाँ पे और फोयर भी था, तो हमने इसका size 1 feet बड़ा के 12 feet कर लिया और यहाँ पे इसका TV unit भ हो जाएगा, आगे 11 by 9 feet का यह bedroom हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा बड़ा था, यहाँ पे थोड़ा कम कर लिया है, फोयर यहाँ पे आपको बड़ा मिल जाएगा, यह भी आपको बहुत ही तीनों spacious rooms यहाँ पे मिल जाएगे, 5 by 9 का attached toilet यहाँ पे आपको मिल रहा है, ventilators, windows entry आप यहाँ पे देख सकता है, तो जैसे आपने देखा यह था 30 by 40 feet में, एक apartment type plan यहाँ पे आपको 4 floors याणी 4 flats मिल रहा है, बहुत ही अच्छा rent आपको मिल सकता है, यहाँ पे नीचे की flat में आप रह सकते हैं और उपर के तीनों आप रेंट पे दे सकते हैं, तो यहाँ पे separate entry रखा है, यहाँ पे एक wall बना देंगे, तो disturbance नहीं रहेगा, जो भी tenants रहेंगे, वो यही से ऊपर चले जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, यह separate parking, इनका separate parking यहाँ पे हो रहा है, अब चाहिए तो 3 floor बना सकते हैं, नहीं तो 2 floor पे भी stop कर सकते हैं, तो जैसे आपने देख कमेंट सक्षन में ज़रूर बता है, और अभी तरह ता आपने अगर हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं है क्या है, तो जल्दी सब्सक्राइब कर दें, विकॉज आके और भी बहुत सारे plans and designs में आपके लिए प्लाने माला हूँ, आज के लिए सिर्फ इता है इस तो, मिलते ह हमारा नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, टेक केर, बाई बाई